हाय नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त संजय कुमार आप सभी का Sanjay Chem Tutorials में स्वागत करता हूं। जैसे कि हम लोगों को पता चल गया है कि हम लोगों का जो जैक का एग्जाम जो होने वाला है उसको क्या किया गया है कि अभी पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। तो पोस्टपोन करने का मतलब ये नहीं कि हम लोग पूरी तरह से क्या करें, पढ़ना लिखना छोड़ दें, क्योंकि हम लोगों का एग्जाम जो है वो कैंसिल नहीं किया गया है, अभी पोस्टपोन कर दिया गया है। इसका मतलब कि एग्जाम वो ले भी सकता है, तो ले भी सकता है। तो इसका मतलब क्या करना है कि अपने आप को हम लोग क्या करेंगे, तैयार रखेंगे कि अगले एक महीने के बाद क्या करेगा कि अगर वो एग्जाम एग्जाम को ले लेगा तब हम लोग एकाएक तैयारी नहीं कर पाएंगे, एकाएक रिवीजन नहीं कर पाएंगे। इसलिए हम लोगों को क्या करना है कि अपने आप को रिवीजन के लिए तैयार रखना है, मतलब रिवीजन करते रहना है ताकि एग्जाम भी ले ले अगर झारखंड सरकार, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एग्जाम को अच्छी तरीके से दे सकते हैं। तो इसी के मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने क्या किया कि टेस्ट सीरीज को जो हम लोग चला रहे थे उसी को आगे बढ़ाते हैं। तो आज जो टेस्ट नंबर है वो चैप्टर Polymer का है। उस Polymer से चैप्टर से जो आने वाली टॉपिक्स हैं उन सारे टॉपिकों को हम लोगों ने सिलेक्ट किया है, उससे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सिलेक्ट किया है रिड्यूस सिलेबस को मद्देनजर रखते हुए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया कि कुछ इंपॉर्टेंट Polymer और उसके मोनोमर्स का नाम लिए हैं। तो उसमें से देखते हैं कि ये 10 जो मोनोमर्स और पॉलीमर्स हैं उसी में से आपका क्या है सिलेबस से क्वेश्चन सारे पूछे जाएंगे। तो इसको हम लोग एक बार रिमाइंड कर लेते हैं। जैसे क्या है कि अगर Polymer रहेगा कि पॉलीथीन Polymer है तो उसका मोनोमर क्या होगा, इथिन। आपको क्या लिखना है, इथिन मोनोमर से क्या होता है, Polymer क्या बनता है, पॉलीथीन। अब देखिए कि पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसको हम लोग पीवीसी कहते हैं, दूसरा नंबर क्या है पीवीसी। जो पॉलीविनाइल क्लोराइड है इसका अगर मोनोमर पूछ दे तो आपको क्या बताना है, विनाइल क्लोराइड होता है। थर्ड वन है कि यहाँ पे पूछता है कि नेचुरल रबर जो है Polymer उसका मोनोमर क्या होगा, तो आइसोप्रीन इसका मोनोमर हो जाएगा। नेक्स्ट वन जो आपका है 4 नंबर, तो 4 वन में क्या कहता है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन का फुल फॉर्म होता है टेट्राफ्लूरोइथेन, तो जिसका Polymer जो होता है पॉलीटेट्राफ्लूरोइथेन। तो पॉलीटेट्राफ्लूरोइथेन जो है इसका मोनोमर क्या होगा, टेट्राफ्लूरोइथेन। सिंपल सा मोनोमर और Polymer में याद रखने का इजी ट्रिक यही है कि पॉली को हटा देंगे तो उससे जो बनेगा वही क्या हो जाएगा, उसका मोनोमर। जैसे विनाइल क्लोराइड है तो पॉलीविनाइल क्लोराइड उसका Polymer हो गया। इथिन है तो इथिन का Polymer क्या होता है, पॉलीथीन। तो इस प्रकार से भी आप याद रख सकते हैं। बट आपको ये दसों का दसों एकदम दिमाग में 100% लॉक कर लेना है ताकि आपके 4 मार्क्स जो है इस चैप्टर से आपके अपने पॉकेट्स में आ जाए। चलिए नेक्स्ट वन जो है वो क्या कर रहा है कि बूना एन, बूना एन जो है तो बूना एन का क्या होता है, मोनोमर। तो मोनोमर होगा 1,3 ब्यूटाडाइन इसका होता है प्लस एक्राइलोनाइट्राइल होता है। 1,3 ब्यूटाडाइन प्लस एक्राइलोनाइट्राइल इसका क्या होता है, मोनोमर होता है। तो यहाँ पे पूछता है कि which of the following is the monomer of buna N, तो आपको याद रखना है कि 1,3 ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट की ओर बढ़ते, नेक्स्ट पॉइंट की ओर, 6 नंबर जो पॉइंट लिया वो क्या लिया, बूना एस। तो बूना एस का क्या हो जाता है कि वन थ्री ब्यूटाडाइन और एस का मतलब हो जाता है स्टायरिन, वन थ्री ब्यूटाडाइन और एस का मतलब क्या हो जाता है स्टायरिन। तो यहाँ पे याद रख सकते हैं, उनमें क्या याद रखें बुना एन नाइट्राइल और इसमें क्या याद रख सकते हैं स्टायरिन, दोनों का सेम हो जाता है। फिर यहाँ पे दिया क्या दिया हुआ है नायलॉन सिक्स, नायलॉन सिक्स का मोनोमर क्या होगा तो कैप्रोलैक्टम नायलॉन सिक्स का मोनोमर होता है। अगर कैप्रोलैक्टम से पूछ रहा है कि इसका Polymer कौन होगा तो नायलॉन सिक्स हम लोग कहेंगे। फिर एक नंबर जो क्वेश्चन है, सॉरी क्वेश्चन नहीं पॉइंट जो हम लोगों ने लिया है उसमें क्या है कि nylon six six, nylon six six का मोनोमर्स क्या होता है हेक्सामिथिलीन डायमीन और एडिपिक एसिड। तो इसको याद रखना पड़ेगा एकदम बेहतरीन वे में कि जैसे भी आपको क्या करना है कि इसको दिमाग में सेट कर लेना। आपको डेली एक चैप्टर को रिमाइंड कीजिए ताकि क्या हो कि यार आपके लिए एकदम महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को हम लोग हमने सेलेक्ट किया है। तो ये चीज़ों को अगर आप डेली एक वीडियो को देखते, ज़्यादा ना बीस मिनट अगर आप डेली देखते तो आपका क्या होगा, केमिस्ट्री आपके पूरे दिमाग में सेट रहेगा। कभी भी वो एग्जाम ले आप क्या होंगे, एग्जाम के लिए एकदम पूरी तरह से तैयार रहेंगे। फिर नेक्स्ट वन है टेरिलिन। टेरिलिन को ही हम लोग क्या कहते हैं डेक्रोन, डेक्रोन कहते हैं। तो डेक्रोन का क्या होता है इथिलीन ग्लाइकोल और टेरिथेलिक एसिड। क्या हो जाएगा टेरिलिन का डेक्रोन कहते हैं, डेक्रोन का क्या हो जाता है इथिलीन ग्लाइकोल और टेरिथेलिक एसिड। ठीक है, नेक्स्ट वन क्या है कि बेकेलाइट। बेकेलाइट क्या क्या होता है फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड इसका क्या होता है मोनोमर्स होता है। इस प्रकार से मुख्य दस प्रकार के ही पॉलीमर्स को आपको पढ़ने हैं, क्योंकि रिड्यूस सिलेबस में इतने ही टॉपिक्स को दिया गया, इसलिए हम लोगों ने क्या किया इतने टॉपिक्स को रिमाइंड कर लिया। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस जो है उसको देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर हम लोग बढ़ेंगे। अब क्वेश्चन है fill in the blanks नहीं, यहाँ पे सबसे फर्स्ट में हम लोग ला रहे हैं objective टाइप्स क्वेश्चन, चार में से एक को सही करना है। तो यहाँ पे देखिए क्या कर रहा है कि which of the following is या is not या synthetic rubber derivative. Synthetic rubber के डेरिवेटिव्स इसमें कौन कौन से नहीं है। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि बुना एस, बुना एस होता है सिंथेटिक रबर का डेरिवेटिव, बुना एन भी होता है, नियोप्रीन भी होता है। तो कौन नहीं होगा, ये तीनों होता है, तो फोर वन वाला क्या होगा, इसका डेरिवेटिव नहीं होगा। तो इन बातों को आपको ध्यान देना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते, क्वेश्चन नंबर टू की ओर। टू नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि preparation of polyester polymer is based on. Polyester के Polymer जो है वो किस पे बेस्ड है, किसके माध्यम से ये पॉलिस्टर का Polymer जो है वो बनता है। तो हम लोगों के पास ऑप्शन दिया एडिशन Polymer से बनता है, कंडेंसेशन Polymer से बनता है, बहुत से बनता है, नन ऑफ दी से बनता है। तो इसमें जो पॉलिस्टर बनता है ना, तो पॉलिस्टर बनने के लिए क्या होता है कि इसमें वन मोनोमर से अधिक मोनोमर्स की जरूरत पड़ता है, तो एक से अधिक मोनोमर्स का जरूरत पड़ता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, कंडेंसेशन Polymer के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, पॉलिस्टर जो बनता है वो क्या होता है, कंडेंसेशन पॉलीमर्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। थ्री क्वेश्चंस में क्या कर रहा है कि which synthetic polymer is obtained from caprolactam. अब भी तुरंत तुरंत बताए थे एकदम कैप्रोलैक्टम के बारे में कि कौन सा Polymer जो है सिंथेटिक Polymer जो प्राप्त किया जाता है कैप्रोलैक्टम मोनोमर से। तो कैप्रोलैक्टम मोनोमर से कौन सा Polymer प्राप्त किया जाता है, अभी तुरंत देख के आगे बढ़े हैं, नायलॉन सिक्स से। नायलॉन सिक्स Polymer किसका मोनोमर्स का है, कैप्रोलैक्टम अगर मोनोमर्स ले रहे हैं तो उसका Polymer क्या हो रहा है, नायलॉन सिक्स बन जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, question number four, PVC polyvinyl chloride is या क्या है, पॉलीविनाइल क्लोराइड क्या है, तो यहाँ पे दिया हुआ है कि एडिशन Polymer है, कंडेंसेशन Polymer है, को Polymer है, नन ऑफ these है। तो यहाँ पे क्या याद रखना है कि अभी हम लोगों ने देखा था क्या कंडेंसेशन Polymer, यहाँ पे क्या है पीवीसी एडिशन Polymer है, ऑप्शन नंबर ये क्या हो रहा है आपका ट्रू हो जा रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग बता सकते हैं कि पीवीसी पॉलीविनाइल मतलब पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है वो क्या है कि एडिशन पॉलीमर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव में देखिए कि name the monomers of natural rubber. Natural rubber का मोनोमर क्या होता है, तो अभी तुरंत ही देखे हैं तो वहीं से दसों में से ये हर एक क्वेश्चन को तैयार मतलब पूछता है आपके एग्जाम में। तो यहाँ पे क्या होगा कि नेचुरल रबर है, नेचुरल रबर का क्या होता है Polymer कहाँ से बनता है, आइसोप्रीन से ये बनता है। मोनोमर्स अगर पूछेगा तो क्या करना है, आइसोप्रीन होगा नेचुरल रबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स में क्या कह रहा है कि which is natural rubber, natural rubber कौन है, नेचुरल रबर तो मोनोमर वहां पूछ रहा था, यहाँ पे क्या कर रहा है नेचुरल रबर। अगर मोनोमर पूछता था क्या कहते हैं आइसोप्रीन, अगर रबर ही पूछ दे रहा है that means Polymer पूछ रहा है, ये ध्यान देना है कि क्या पूछ रहा है, Polymer पूछ रहा है। नेचुरल रबर कौन होता है, तो Polymer कौन सा होता है, पॉली आइसोप्रीन। अगर वही पूछता क्या कि मोनोमर कौन होता है नेचुरल रबर का, तो क्या बोलना था, नियोप्रीन या आइसोप्रीन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते question number seven, seven number question में क्या है कि which one of the polymer मतलब copolymer, which one is the copolymer, copolymer कौन सा है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में कोपॉलीमर कौन सा हो जाएगा। तो अब भी हम लोग देख रहे थे क्या होता है कि बुना एस जो होता है कोपॉलीमर है, नायलॉन सिक्स क्या है कोपॉलीमर है, टेरिलीन क्या है कोपॉलीमर है। तो यहाँ पे क्या सही होगा, all of these, D number option आपका सही हो रहा है। आप लोग एक गलतियां क्या करते हैं कि आप लोग ना कभी कमेंट नहीं करते हैं। अगर आप कम, कमेंट करते हैं तो हम भी क्या होते हैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए क्या होते हैं मोटिवेट होते हैं। आप लोगों की एक एक कमेंट, एक एक लाइक और एक एक शेयर से मुझे बहुत ज़्यादा क्या होती है खुशी मिलती है। और आप लोगों के लिए हम लोग क्या करते हैं अपने आप को हंड्रेड परसेंट तैयार रखते हैं। तो इसलिए क्या करना है कि आपको शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, ताकि हम, हम लोगों को और भी अधिक मोटिवेशन मिले, आप लोगों का प्यार मिलता रहे और हम लोग इसी तरह काम आप लोगों के लिए करते रहे। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते। Question number eight number, Buna S is obtained. Buna S जो है वो किससे प्राप्त किया जाता है? तो किससे प्राप्त किया जाता है? ब्यूटाडाइन और स्टायरीन। एस का मतलब स्टायरीन से प्राप्त होता है, ब्यूटाडाइन, बूना ब्यूटाडाइन और स्टायरीन से प्राप्त होता है। अगर एन कहता है तो ब्यूटाडाइन और क्या होता है, नाइट्राइल हो जाता है। यहाँ क्या है, एस है, तो क्या करना, स्टायरीन। तो यहाँ ऑप्शन नंबर क्या हो रहा है, ये नंबर ऑप्शन आपका सही हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते, question number nine, nine number question में क्या है कि Orlon is a polymer. Orlon polymer है, तो ऑर्लोन को हम लोग क्या कहते हैं, एक्राइलोनाइट्राइल को ही हम लोग क्या कहते हैं, ऑर्लोन का Polymer, एक्राइलोनाइट्राइल का जो Polymer है एक्राइलोनाइट्राइल है। इस प्रकार से नाइन नंबर क्वेश्चन जो होता है वो सही कर लिया हम लोग, कौन सा ऑप्शन होता है, बी नंबर सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते, question number ten, name of the monomer is, किसका मोनोमर? तो फिर से यहाँ टाइपिंग मास्टर की ओर से एक और गलतियाँ करते हुए हम लोग देखते हैं कि इन्होंने क्या गलतियाँ कर दिया, क्या छोड़ा, क्या ऑप्शन में दिया और किसको छोड़ के रखा है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या कर रहा है कि Polymer किसका मोनोमर कर रहा है कि name of the monomer is, किसका मोनोमर, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड बोथ। फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को मिलाने के बाद क्या बनता है, बेकेलाइट। तो यहाँ पे इसको क्या लिखना था, बेकेलाइट। तो क्वेश्चन को हल्का सा सही करना है, name of monomer of Bakelite is, no, name of monomer of Bakelite is. Bakelite का मोनोमर क्या होता है, हम लोगों को पता है बेकेलाइट का मोनोमर क्या होता है, फिनॉल भी होता है फॉर्मल्डिहाइड भी होता है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, सही। बेकेलाइट का मोनोमर क्या होगा, बहुत हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर टेन तक देखा, कितना आप लोगों ने सही किया ये जरूर कमेंट कीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन जो है वो क्या है, fill in the blanks के क्वेश्चन है, five questions fill in the blanks. तो देखिए यहाँ पे क्या करें कि which polymer is prepared by monomer styrene. Styrene monomer है, इससे क्या कर रहा है कि कौन सा Polymer प्राप्त होगा, तो Polymer क्या होगा, पॉलीस्टायरीन। इसमें पहले क्या लगा दीजिए, पॉली, तो स्टायरीन प्राप्त हो गया। पॉलीस्टायरीन जो है वो Polymer प्राप्त हो जा रहा है किससे, स्टायरीन मोनोमर से। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या fill in the blanks करना है, पॉलीस्टायरीन को fill in the blanks करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। ट्वेल्व में क्या कर रहा है कि what is the usage of PVC, polyvinyl chloride. Polyvinyl chloride का उपयोग क्या है, तो इसका उपयोग हम लोग क्या करते हैं कि पाइप्स को बनाने में, जो प्लास्टिक के पाइप्स होते हैं उसको बनाने में, इलेक्ट्रिक के सामानों को बनाने में, जैसे इलेक्ट्रिक स्विच, इलेक्ट्रिक वायर, ये सब बनाने में, तो इस इन सारी चीज़ों को बनाने में हम लोग किसका उपयोग करते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड्स का उपयोग करते हैं। यहाँ fill in the blanks में ये सारी चीज़ें पूछ सकता है।
नेक्स्ट वन क्वेश्चन जो है question number thirteen, thirteen number question में क्या कह रहा है कि polythene polymer is obtained from the monomer. Polythene polymer को हम लोग ऑब्टेंड कर सकते हैं किस मोनोमर, तो पॉलीथीन, तो पॉलीथीन Polymer है, तो इसमें क्या करो, पॉली को काट दो, जो बच जा रहा है उसको क्या करो, उसका मोनोमर, मोनोमर बना दो। तो पॉलीथीन किससे बनता है, इथिन मोनोमर से बनता है, तो यहाँ क्या लिख देना है, इथिन हो जाएगा, इथिन, ठीक है। इथिन से क्या बनता है, पॉलीथीन बनता है। नेक्स्ट वन कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 14 में क्या कह रहा है कि examples of condensation polymer, condensation polymers का कुछ एग्जाम्पल दीजिए। तो कुछ एग्जाम्पल्स को आपको याद रखना है, टेरिलीन हो जाता है, टेरिलीन आपका हो जाएगा इसका एग्जाम्पल, या कह सकते हैं डेक्रोन, डेक्रोन इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, कंडेंसेशन Polymer के रूप में जाना जाता है, नाइलॉन सिक्स सिक्स भी इसके एग्जाम्पल्स में आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन कहा जाता है question number 15, last one question fill in the blanks के। नेक्स्ट वन 15 में क्या कहता है कि होमोपॉलीमर है, होमोपॉलीमर है कितने मोनोमर्स होते हैं, तो सेम मोनोमर्स होते हैं, एक या एक से अधिक होगा। होमोपॉलीमर्स हैव सेम मोनोमर्स, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, सेम मोनोमर्स होता है। लेकिन यही कोपोलीमर्स अगर पूछ देता है तो उसमें कैसे मोनोमर्स होते हैं, डिफरेंट मोनोमर्स होते हैं। चलिए क्लियर हो गया आपके कुल 15 क्वेश्चन। चलिए 10 में कितने सही हुए ये तो जरूर कमेंट कीजिएगा आप लोग, फिर 5 तो नहीं कीजिएगा तो वो भी चलेगा। नेक्स्ट है 3 नंबर के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को हमने सेलेक्ट किया है एग्जाम, एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, रिड्यूस सिलेबस के मद्देनजर रखते हुए। तो देखते हैं इन क्वेश्चंस को हल्का सा एक्सप्लेन करते। तो यहाँ पे क्या कर रहा है कि क्वेश्चन नंबर जो है पहला, पहला क्या कर रहा है कि differentiate between addition and condensation polymerization. Addition और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में क्या डिफरेंस है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि एडिशन जो Polymer होता है, सिंपल सा आपको बता देना है कि एडिशन Polymer जो होता है वो जब मोनोमर्स क्या होता है कि यूनाइट टुगेदर होता है, एक दूसरे के साथ जुड़ता है और फॉर्मिंग क्या होता है कि लार्ज मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करता है। क्या करता है कि छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स इसमें जुड़ते हैं, उसके बाद क्या होता है कि लार्ज मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करता है। कुछ भी चीजों का एलिमिनेशन इन लोग नहीं करता है, उसी को क्या कहते हैं, एडिशन पॉलीमर्स कहते हैं। एडिशन पॉलीमर्स का आप कुछ एक दो एग्जांपल्स भी दे सकते हैं, जैसे क्या कह सकते हैं, पॉलीथीन हो गया, बूना एस हो गया, बूना एन हो गया, ये सब क्या है, एडिशन पॉलीमर्स के अंतर्गत आता है। तो इस प्रकार से इसका क्या कर सकते हैं आप बता सकते हैं कि ये एडिशन पॉलीमर्स ये होता है, इसमें ये डिफरेंसेस होते हैं।
बट जैसे कंडेंसेशन पॉलीमर्स की ओर बढ़ते हैं तो कंडेंसेशन पॉलीमर्स में क्या होता है कि जब मोनोमर्स कंबाइन करता है, फॉर्मिंग करता है, बड़े मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करता है, लेकिन जब बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन करेगा लेकिन उस टाइम क्या होना चाहिए, इसमें छोटे छोटे स्मॉल यूनिट्स का एलिमिनेशन हो जाएगा। जैसे H C L, H two O, N H three, ये सारी चीज़ों का क्या होगा कि एलिमिनेशन हो जाएगा, तब हम लोग क्या कहेंगे कि ये कंडेंसेशन Polymer है। लेकिन अगर एलिमिनेशन नहीं होगा तो उसको क्या कहेंगे, एडिशन Polymer है। ठीक है, इस, इस पॉलीमराइजेशन प्रोसेस में जो एग्जाम्पल्स होंगे इसमें क्या क्या कर सकते हैं कि नायलॉन सिक्स सिक्स है, टेरिलीन है, और क्या क्या हो जाएगा, डेक्रोन हो जाएगा। ये सारे एग्जाम्पल्स इसके हो जाएंगे। क्लियर हो गया। नेक्स्ट वन जो क्वेश्चन नंबर टू है, तो टू नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि आपसे पूछा जा रहा है कि डिफ्रेंशिएट बिटवीन बूना एस और बूना एन में दोनों में डिफरेंस बताना है। तो बूना एन का जो डिफरेंस होता है सिंपल सा, बूना एन, बूना एन का मतलब होता है बी यू, बी यू का मतलब ब्यूटाडाइन, एन ए, एन ए का मतलब सोडियम और एन का मतलब नाइट्राइल। इसमें भी बूना का मतलब ब्यूटाडाइन, एन का मतलब सोडियम और एस का मतलब स्टायरीन। तो इसको जो प्राप्त किया जाता है बूना एन और बूना एस को, तो सबसे पहले बूना एन को देखते हैं। तो ये पॉलीमराइजेशन मेथड क्या किया जाता है कि इसको जब ब्यूटाडाइन और एक्राइलोनाइट्राइल को क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं एक दूसरे के साथ इन द प्रेजेंस ऑफ किसका, सोडियम के प्रेजेंस में, तब बूना एन का प्राप्ति होता है। और इसमें क्या करना है कि जब हम लोग रिएक्शन कराते हैं किसको, ब्यूटाडाइन को, किसके, किसके साथ, ब्यूटाडाइन को हम लोग पॉलीस्टायरीन के साथ, मतलब सिंपल सा अगर मोनोमर्स लेके चल रहे हैं तो स्टायरीन ही लेना पड़ेगा, स्टायरीन के साथ इन द प्रेजेंस ऑफ किसका, सोडियम, तो क्या होता है कि आपका बन जाएगा बूना एस की प्राप्ति हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से आप दोनों में डिफरेंस पॉइंट वाइज हो रही है, इसका एग्जाम्पल के रूप में आप दे सकते हैं, रिएक्शंस को लिख सकते हैं, तो इससे क्या होगा, फुल मार्क्स की प्राप्ति हो जाएगी। नेक्स्ट वन जो है वो क्या कर रहा है कि डिफाइन द फॉलोइंग, मतलब होमोपॉलीमर और कोपॉलीमर्स में आपको डिफरेंस को बताना है तो कैसे होता है। तो होमोपॉलीमर्स में क्या बताएंगे, डायरेक्टली आप बता सकते हैं कि वैसे पॉलीमर्स जिसमें क्या होता है कि एक ही टाइप्स के मोनोमर्स भाग लेते हैं उसको क्या कहते हैं, होमोपॉलीमर्स कहते हैं। लेकिन अगर एक से डिफरेंट टाइप्स के मोनोमर्स अगर भाग लेंगे तो उसको क्या कहेंगे, आप बता सकते हैं कोपॉलीमर्स हो जाता है। जैसे पॉलीस्ट्रीन क्या हो गया, पॉलीस्ट्रीन हो गया कि आपके डिफरेंट टाइप पॉली और स्टायरीन में क्या हो गया, जैसे इधर कर सकते हैं ब्यूटाडाइन को मिला देते हैं बूना एस में, बूना एन में, तो वो क्या, क्या हो जाते हैं आपके डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोनोमर्स मिल जाएगा, तो बूना एस बूना एन बन जाता है, तो वो क्या हो गया कि आपका कोपॉलीमर हो जाता है। ठीक है, और होमोपॉलीमर जैसे इथिन को मिला दिया तो पॉलीथीन बन गया।
ठीक है। Next one, what is the natural rubber. Natural rubber जो क्या, क्या बनता है, आइसोप्रीन से जो बनता है वो क्या हो जाता है, नेचुरल रबर कहते हैं। इसका स्ट्रक्चर लिख देना है और इसके क्या करते हैं, फॉर्मूला ऑफ मोनोमर्स, आइसोप्रीन के मोनोमर्स को आपको लिख देना है। इस प्रकार से आपके क्या होते हैं, टोटल क्वेश्चंस क्लियर होते हैं, 3 मार्क्स के, 1 मार्क्स के, और इसके इंपॉर्टेंट टर्म्स को हम, भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अगर इस प्रकार के सेशन आपको अधिक पसंद आ रहा है तो आपको क्या करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, ताकि हम और भी इस प्रकार की वीडियो हर एक चैप्टर्स के लिए आप लोगों को के लिए बनाते रहेंगे। और आपका जब तक एग्जाम कैंसिल नहीं हो जाता या जब तक एग्जाम आपका क्या हो जाता है, कंफर्म नहीं हो जाता, तब तक हम लोग क्या करते हैं कि डेली इस प्रकार का एक एक वीडियो एक दो दिन के अंदर हम लोग देखते रहेंगे। हर एक दिन में क्या करेंगे तो ताकि हम लोग का क्या हो कि पूरे कोर्स का रिवीजन होते रहे। केमिस्ट्री का पूरा जिम्मा हमको दे दीजिए, आप लोगों की तैयारी करने का पूरा 100% मार्क्स प्राप्त करवाने का जिम्मा मेरा रहा। आपको सिर्फ क्या करना है कि वीडियो को देखना है, थोड़ा-थोड़ा प्रैक्टिस करना है, ठीक है। Thanks for watching. अधिक शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।